स्वागत है दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे Inductive method और deductive method. Inductive को बोलते हैं आगमन विधि और deductive मीन्स होता है निगमन विधि। इसको हम लोग शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत पढ़ते हैं और इन दोनों नियमों को दिया था अरस्तु ने। और इससे आपको जो है CGTET हो, ctet हो या फिर किसी टीचर का एग्ज़ाम हो, इसके अलावा जो ugcnet का जो फर्स्ट पेपर होता है, इसके अलावा हम जो reasoning पढ़ते हैं, इस दोनों विधियों से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो आगमन और निगमन विधि क्या होता है इसको समझते हैं। पहला है Inductive या आगमन विधि। आगमन विधि का जो कुछ रूल है, जैसे ज्ञात से अज्ञात की ओर, इसको नोन टू अननोन बोलेंगे। सूक्ष्म से विशद की ओर, उदाहरण से नियम, एग्जाम्पल टू रूल, पुराने से नए चीज़ है ना, ओल्ड टू न्यू, मूर्त से अमूर्त की ओर जाते हैं। जो हमको कुछ भी चीज़ें हमको दिया जाता है और उससे हमको बोला जाता है कि इससे हम क्या-क्या कर सकते हैं, तो हम बता सकते हैं कि ये चीज़ इसके लिए उपयोग हो सकता है। जैसे हम पेन की ही बात करें, पेन से हम क्या-क्या कर सकते हैं, तो पेन से बहुत सारे लिख सकते हैं, पेन को और क्या-क्या उपयोग कर सकते हैं। तो ये सब कुछ भी चीज़ों से हम नए चीज़ बना सकते हैं, है ना। जैसे मूर्त से अमूर्त की ओर के लिए हो गया, और सरल से जटिल की ओर, सरल से जटिल की ओर मतलब कॉम्प्लेक्स की ओर जाते हैं, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर। विशिष्ट से सामान्य की ओर कैसे होगा कि जैसे कोई आपके पास कुत्ता है, वो आपको वो भौंकता है, आपका पालतू कुत्ता है वो भौंकता है, लेकिन आपको समझने में दिक्कत होता है उसको, वो विशिष्ट चीज़ है आपके लिए। लेकिन जो और कुत्ते हैं मोहल्ले में, और कुत्ते हैं, उसकी आवाज़ को सुनकर वो भी भौंकते हैं, तो उनके लिए वो सामान्य चीज़ है। तो इस तरह से ऐसी भाषा जो कि विशिष्ट हो आपके लिए, उससे सामान्य की ओर जा सकते हैं आप। बाकी कुत्तों के भौंकने से आपको शायद पता चल जाए कि ये बोलना चाह रहा है। नीचे से ऊपर की ओर, जैसे मैं यहाँ पे बताया हूँ डाइवर्जेंट। डाइवर्जेंट मीन्स जो आपके पास पता है जो चीज़, उससे आप क्या-क्या नया चीज़ कर सकते हैं। मतलब बच्चों में यह उनकी जो मानसिक योग्यता है, उनके सोचने समझने की क्षमता को विकसित करता है ये विधि, आगमन विधि। आगमन मतलब कोई रास्ता है उसमें आप जा रहे हो, आपको पता नहीं वो रास्ता कहाँ जाता है, और उसको जाने के बाद आपको पता चलेगा कि ये यहाँ भी जाता है, वहाँ भी जाता है, यहाँ भी जाता है। मतलब इस तरह से हम एक जगह से कहीं बहुत विस्तृत है ना अपने दिमाग को विकसित करते हैं, तो वो होता है आगमन विधि। जस्ट इसका अपोजिट है deductive method. Deductive method में क्या होता है?
इसमें अज्ञात से ज्ञात की ओर जाएंगे, विशद से सूक्ष्म की ओर जाएंगे, उदाहरण से नियम की ओर जाएंगे, पुराने से नहीं, नए से पुराने, सॉरी यहाँ नियम से उदाहरण होगा, नए से पुराने, अमूर्त से मूर्त, जटिल से सरल, प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर, सामान्य से विशिष्ट की ओर और ऊपर से नीचे की ओर। इसमें जो है कन्वर्जेंट होता है हमारा जो दिमाग है, हम किसी निश्चित रूल को जानते हुए, हम जैसे कोई जगह है आपको जाना है और उसके लिए कई रास्ता है, तो आप किसी भी रास्ते से जाएं एक ही जगह पहुंचेंगे। अधिकतर जो है इनका उपयोग गणित में होता है। इसके अलावा बहुत सारे सब्जेक्ट हैं जिनमें होता है, विज्ञान, भूगोल, इतिहास। तो deductive method में जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, एक सूत्र है कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। तो इनमें क्या होता है, आपको ये रूल दे दिया गया है और आपको जो है कर्ण ज्ञात करने को बोला गया है किसी त्रिभुज का। आप जो है लंब पता है और आधार पता है, आपको दे दिया जाएगा और कर्ण ज्ञात कीजिए बोलेगा, तो ये सूत्र आपको बता दिया जाएगा। पहले आपको तो कठिन लगेगा, लेकिन जब बार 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 इस सूत्र की सहायता से आप कोशिश करेंगे तो सभी को हल कर दिया जाएगा, मतलब हल कर सकते हैं आप। आपको एक दो बार बता देंगे तो उसके बाद जो है आपको इस ऐसी संबंधित कोई भी क्वेश्चन दे दें वो आसानी से बन जाता है। मतलब इसमें दिमाग को हमको लगाना नहीं रहता, जो हमको एक रूल बताया गया है उसके हिसाब से चलना है और वो आसानी से हल हो जाता है। लेकिन जो Inductive है, आगमन विधि है, इसमें खुद का दिमाग लगाओगे आप या बच्चा खुद का दिमाग लगाएगा और विभिन्न विभिन्न तरह से वो सोचेगा, अपनी माइंड को विकसित करेगा वो, है ना। तो इस तरह से आगमन विधि जो है बच्चों के माइंड को विकसित करने के लिए होता है, ब्रॉड चीज़ों की ओर जाने के लिए होता है। लेकिन deductive method जो हमको रूल पता है उसी के अनुसार हमको जो है बनाना होता है और हम विशाल से सूक्ष्म की ओर आगे बढ़ते हैं। बस ये आपको डायग्राम याद रखना है। जैसे मैं deductive method कन्वर्जेंट में बताया विशाल से सूक्ष्म की ओर, और जो Inductive है उसमें मैं बताया सूक्ष्म से विशाल की ओर, है ना। मतलब विभिन्न दिशाओं में फैलता है ये, ये आगमन विधि के लिए है, ठीक है। इसको बोलेंगे Inductive और ये होता है deductive, निगमन।
है ना। मतलब आपको विभिन्न रास्ते उससे वापस आना है, निगमन। इसमें आगमन बुला रहा है, रास्ते में जाना है, बहुत सारे रास्ते हैं उसमें जा रहा है। मेरे हिसाब से रूल है, तो आप अपने हिसाब से जैसे भी याद रख सकते हैं ये डायग्राम। चलिए आपको मैं Inductive और deductive method का कुछ reasoning वाला एग्जाम्पल दे के बताता हूँ। जैसे कि एक एग्जाम्पल है, कोई सीरीज दिया गया है गणित का जिसको हमको हल करना है। एक, दो, तीन, पाँच, सात और इस तरह से आगे हमको पता नहीं है यहाँ पे क्या आएगा बताना है। ये कौन से विधि का है, आगमन या Inductive, Inductive या आगमन विधि। मतलब बच्चा इसमें क्या करेगा, मतलब यहाँ पे क्या आएगा सोचेगा वो, पहले इधर को दिमाग लगाएगा, इसमें कोई रूल नहीं है हमारे पास, तो इसी को बोलते हैं विशिष्ट से सामान्य की ओर, है ना। तो ज्ञात से अज्ञात की ओर, ये हमको ज्ञात है, कुछ चीज़ें ज्ञात हैं, इससे हमको अज्ञात की ओर जाना है। जैसे यहाँ पे एक, दो, तीन, पाँच, सात, इससे हमको पता चल रहा है कि बच्चा सोचेगा कि ये सभी जो है अभाज्य संख्याएं हैं, खुद को छोड़कर किसी अन्य संख्या से भाग नहीं जाते। तो इसके बाद अगला संख्या क्या हो सकता है, आठ हो सकता है क्या, नौ हो सकता है क्या, सोचेगा आठ, नौ, दस ये तो सभी से भाग जाते हैं, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, है ना। इस तरह से बच्चा जो है ज्ञात से अज्ञात की ओर जा रहा है। हमको पता नहीं था, इसमें कोई रूल भी नहीं है कैसे हल करना है, तो इसका कोई फार्मूला नहीं है, तो ऐसी चीज़ों को बोलेंगे आगमन विधि, है ना। बच्चा जो है अपना दिमाग लगा रहा है, तो ये होता है आगमन विधि Inductive. उसी तरह से deductive का देखते हैं। Deductive में जैसे बोला गया है, जैसे reasoning का क्वेश्चन आता है, कुछ सेब फल हैं, है ना, और कुछ फल आदमी हैं, ये आपको दे दिया गया है। कुछ सेब फल हैं, हमको बता दिया गया कि कुछ सेब जो है फल हैं और कुछ फल आदमी हैं, है ना। तो हमको आगे जो है बोला जाएगा और हमको ऑप्शन में दे दिया जाएगा कि कुछ आदमी सेब हैं, कुछ आदमी क्या है, सेब हैं।
तो आसानी से आप बता सकते हो कि कुछ सेब फल हैं, हमको पता है फल है, है ना, और कुछ फल क्या है, आदमी है। तो कुछ आदमी आसानी से बता सकते हो कि ये सेब हो सकते हैं। तो ये हमको पता है, कुछ रूल पता है, उस रूल के अनुसार जो हमको आंसर है निकालना होता है। तो एक मैं एक एग्जाम्पल बताया, इस तरह से साइलोलिज्म का जो क्वेश्चन आता है वो भी इस तरह से deductive method होते हैं।